सो हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का एक नए वीडियो में स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में मेरे पास कमेंट्स में क्वेरी आ रही थी कि बहुत सारे यूज़र्स जो सब्सक्राइबर मेरे पूछ रहे थे कि अगर हमें मोबाइल के अंदर से हमारा पुराना ईमेल अकाउंट या जीमेल अकाउंट को हटाना है और नए को ही रखना है, सिर्फ एक ही मतलब जो हम रखना चाहते हैं उसी को रखना है और बाकी जो है जो पुराने ईमेल आईडी या जो हम नहीं रखना चाहते तो उनको रिमूव कैसे करें। तो ये बहुत सारे स्टूडेंट्स और उनका डाउट्स था, तो इसलिए आज ये मैंने वीडियो बनाया है आप सभी के लिए। तो इस वीडियो को आप देखें, अगर आप अपना पुराना ईमेल आईडी अपने मोबाइल में से हटाना चाहते हैं एंड्रॉयड स्मार्टफोन में से, तो ये स्पेशल एंड्रॉयड स्मार्टफोन के लिए मैं बताने जा रहा हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको क्या करना है, ऊपर से नोटिफिकेशन को ओपन करके और यहाँ पे आपको जो सेटिंग्स का आइकॉन दिखता है वहाँ पे क्लिक कर लीजिए, या फिर आप जो नॉर्मल अपना सेटिंग का आइकॉन होता है वहाँ से भी आप आ सकते हैं। और इसके अंदर नीचे आपको आना है जहाँ पे आपको अकाउंट्स ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ आप देख सकते हैं अकाउंट्स ऑप्शन पे हम टैप करते हैं। देखिए, जैसे ही आप अकाउंट ऑप्शन में आएंगे, हो सकता है कि आपका ये जो अकाउंट ऑप्शन है ये हर मोबाइल के एंड्रॉयड मोबाइल में भी अलग-अलग वर्जन होते हैं, तो ये ऊपर नीचे या कहीं पे हो सकता है। तो आप अपने मोबाइल के हिसाब से, ब्रांड के हिसाब से सर्च कर लीजिए। थोड़ा सर्च आपको करना पड़ सकता है। अब क्योंकि यहाँ पर मैं वन प्लस का ऑक्सीजन ओएस यूज़ कर रहा हूँ, इसलिए इसके अंदर जो है वो डायरेक्टली सेटिंग्स के अंदर बाहर ही इसमें अकाउंट्स ऑप्शन दिया हुआ है, लेकिन दूसरे ब्रांड्स के हिसाब से जो है वो ये कहीं और भी हो सकता है। तो अगर प्रॉब्लम आ रही है तो यहाँ ऊपर आप सर्च सेटिंग दिया हुआ है, सर्च सेटिंग में भी आप यहाँ पे सर्च कर सकते हैं। ये देखिए, इस टाइप से सर्च कर सकते हैं, तो उससे भी आप इस तक आ सकते हैं। तो जैसे आप अकाउंट्स के अंदर आ जाएंगे तो आपको सारे अपने पर्सनल अकाउंट जो है वो देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि जीमेल अकाउंट, जितने भी जीमेल अकाउंट हैं, Facebook account, Instagram, DigiLocker, Adobe account, सारे ही अकाउंट आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। तो इसके अंदर से आप सब, यहाँ पर मैं आपको एक डेमो प्रैक्टिकल करके बता रहा हूँ। मैं जो अकाउंट यूज़ नहीं करता हूँ उसको मैं अभी इसमें से रिमूव करके आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, उसको मैं आपको रिमूव करके बता देता हूँ। सपोज़ जैसे कि ये वाला अकाउंट जो है ये आप देख सकते हैं, Suraj Singh dot R T M at the rate Gmail dot com. ये अकाउंट मैं अभी आपको हटा के बता देता हूँ। आप जो चाहें अपना अकाउंट जो सेलेक्ट कर लीजिए, जो रिमूव करना चाहते हैं आप, तो उस पर आप टैप करें जो रिमूव करना है। देखिए, जैसे ही टैप करेंगे तो आप यहाँ देख सकते हैं रिमूव अकाउंट ऑप्शन आपको दिया हुआ है। वो सारे ऑप्शन रहते हैं। अकाउंट सिंक करना तो वो भी आप यहाँ से कर सकते हैं। उसकी इन्फो, सिक्योरिटी और पर्सनलाइजेशन ये सब भी आप चेक कर सकते हैं। और ईमेल आईडी अगर आपको देखना है तो वो भी आप यहाँ पे फ्रंट में देख सकते हैं, टॉप में। तो यहाँ से हम रिमूव अकाउंट पे क्लिक करेंगे।
और फिर वापस से हम रिमूव अकाउंट पे क्लिक कर देंगे। तो फ्रेंड, इस तरीके से आप जो है वो पुराने ईमेल अकाउंट को या जो ईमेल आईडी आप मोबाइल के अंदर यूज़ नहीं करना चाहते हैं या आपने पुराना कोई सेकेंड हैंड मोबाइल लिया था उसके अंदर ईमेल आईडी लगी हुई है तो वो आप हटा सकते हैं और नई ईमेल आईडी अपने नाम से जो ईमेल आईडी बनाई है वो आप इसके अंदर रख सकते हैं। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में इतना ही। फिर मिलेंगे नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए टेक केयर एंड धन्यवाद।